ये न भी पहली सर्विश, न हुखोरे ये बाल, यहाँ पर एक बार देखने वाली बात होगी, फिंगर के सारी बाल को हलाकि वपस किया गया था, इस बार मोका होगा, तया काया, और यहां पर देखने वाली बात होगी क्या खाता खुल लेकिन चलिए मुकाबला काफी करना गरम महुल किशाद दोनों ही टीमें उतनी हैं बार बढ़िया प्रयास था और वहां पर थोड़ी स्चूक हुई अंकों में दो एक अंकों के शाहत है सर्विस नेगवा के पालेसी हुई थी जबार तयार संकर वलकि छोटू आए थे वहां पार लेकिन साइड लाइन से बाहर लगतार श्कूर बढ़ रहा है नेगवा चार एक के शाहत सर्विस होगी भाया था इस बार बढ़िया सर्विस थी क्या एक अंक मिलेगा पर बढ़िया अटेक यहां पर ब्लोक खूप सूरत हुई और तो अब पर बढ़िया टेक तो खूपसूरत डिफेंस हुआ है इस बार मोका होगा देखने वाली बात होगी निफ्ट और यह वाल इस बार डिफेंस के आगे है मोका है बढ़िया टेक है अब अब एक रंक में थवा हुआ है इस बार मोका होगा त्या बढ़िया वाली थे यहां पर और गलती हुआ टीके से तीसरा आंक मिलता हुआ इस बार इस बार पुने बोका होगा चोटी बार आप उसूने अपना जलवा दिखा शाथ की साथ इनका शूर है और काया चले सर्विस को लेकर इस बार निशीथी एक अच्छा वाहुल होगा जब आगे बढ़ेगा यहां से इस बार बढ़िया जो अभी हमला हुआ है कि निशीथी आपको भी हिलने डूलने का मुका मिलेगा बहराल इस बार तयार काया निशीथी जिसीच के लिए जाने जाते हैं वह खिर दिखाती हुए इस बार वह प्रयास था क्या आठ चार है इसको चलिए धनवाद पहले काउंटिंग हो चुकित इस बार काया कि बारी थी और काया ने अपना जल्वा दिखा दिया है बैडान में नौचा अगर आप अगर आप अगर आप अगर लोंग उग्राउंड में खेल रही है अच्छा खेलना होगा और लगातार गलती होती हुए आपर छोटू से बढ़िया सर्विस है इस्वार चोटी बाल में अच्छा पहार इसवार बुने चकाया है आपर अक्षायर है काफि चतुर और बाराचा लगातार टाइम आउट का फाइदा नहीं मिला है आपर छोटू निशी थी जिस तरीक जिस तरीके से बेंजू के तार को काफी सवरों को साथ नहराते हैं भाई फ्रूर शी प्लेज जी उनके और से नेगवाट टीम अगर गीती है तो सवरों पे करासी दी जाएगी और आप हैं परसुराम साहु जी इमली टोला यहां पर कहीं ना कहीं जोगी लुडिया के सिक्स फोर्टी 15-6 15-6 काफी बड़ा स्कोर है हाँ पर काफी लीड में चलती हुई नेगवाट टीम जिस तरीके से अपेक छाएं और जो अनुवान लगाया जारा था स्याम जी कहीं ने कहीं वो नस्ता मबूत होता हुआ नजर आ रहा है अगर यहां से जोगी लुडिया अच्छा खेले तो निशी सी बात बनेगे इसमार पढ़िया अटेक था और अंकों में एजाफा होता हुआ चलिए रेगवाटीम जीत्ती है पुदरलगातार राशी आ रहे हैं पर फूर सी कुलेस बेंजु मास्टर एक सुपरस्टार बेंजु मास्टर है आप तो अपकोर से सो रुपे की रासी आई है और उपर सुराम साहूर इपली टोला की और से भी पचास रुपे की रासी काया दसंगों काफी पड़ा ली एक तरफ इसा मुकाबला जिस तरी इतरी के सहां पर स्याम जी आंकड़ा लगा रहे थे कि मतलब कहीं न कहीं यह कांटे का मुकाबला होगा भारत पाकिस्तान का लेकिन यहां पर कुछ और होता हुआ नजर आ रहा है चलिए काया अपना चाफ चोड़ती हो मेदान में और और पुने गल्ती के ओपर गल्ती हो रही है जिसका खामया जा भुकतना पर रहा है हाला कि नए खिलाडियों के साथ जो टीम है जोगी लुडिया के टीब अन्ने तो और की पेख टीम होती तो नसीदी कुछ और वात होती गह रहा अच्छा मेंच हो ऐसे आसा है जोगी लुडिया को ठीकिस बार धिया था और तेब नेशनल लेबल अंडर नैंटिन यह है नर सुनेल की वारी थी लेकिन इनका भी सिक्का नहीं चल रहा है पता नहीं कौन से भाजी खाके आए हैं आच चलिए इस बार है कुछ जाते जाते हाथ साब करना पड़ेगा पहले सेट में और इस बार में सीथी अच्छा हाथ खोला है पर छोटू ने हमको नहीं जाफा होगा काफी बड़ा फासला है इस सेट को जीतने के लिए फाइनल जैसा समझ में नहीं आ रहा है जोगी लुडिया को अच्छा खेरना होगा जोगी लुडिया की कम से कम पांच से च्छे हजाद की दर्सक है यहां पर आप अगर होसला बनाएं जोगी लुडिया टीम की तो देशी थी दूसरा सेट में कुछ अलग देखने को में देगा बहराल बड़ी है मिस बगाबला चलता हुआ इस पार इस बार मोगा हलिप्रों की बार और डीके की बारी की बार पर प्लेस से काम गना दिया है और पहला सेट जीत लिया है